बिहार में शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया बड़ी जोर शोर से प्रारंभ हुई। अभ्यर्थियों के मन में शिक्षक भर्ती को लेकर के एक अच्छा खासा उत्साह रहा है। पहले फ़ेज़ की भर्ती होती है, दूसरे फ़ेज़ की भर्ती होती है, तीसरे फ़ेज़ का कैलेंडर जारी होता है। एग्ज़ाम तिथि अनाउंस होती है किस तारीख को परीक्षा होगी, अगस्त में, सितंबर में इसका रिज़ल्ट आएगा, नियुक्ति भी हो जाएगी। इसके साथ साथ जो पहले पहला पेपर इनका जो होता है, जो एसटीईटी के रूप में होता है, जिसे पात्रता परीक्षा कहा जाता है उनके यहाँ, उस पात्रता परीक्षा को लेकर के भी डेट दिया गया मार्च में। अचानक सरकार पलटी सरकार पलटी, आप देख रहे होंगे कि किस प्रकार से कहाँ से कहाँ क्या चीज़ें हो गई। जैसे सरकार पलटी, तुरंत ही आपने कल एक नोटिस देखा होगा, नोटिस बोर्ड पर लगा हुआ है। उस नोटिस में, हालाँकि इस नोटिस से पहले भी कुछ गतिविधियाँ प्रारंभ हुई थी और वो थी कि जो पद छूट गए थे, जिन पदों पर सृजन नहीं हो पाया था पहली और दूसरी भर्ती में, उन रिक्त पदों के आधार पर, वो रिक्त पद जो पहले और दूसरे फ़ेज़ में बचे हुए थे, मतलब जिन पर नियुक्ति नहीं हो पाई थी, जिनकी संख्या भी दी गई कितने पद अभी तक बचे हुए थे, उन पर जल्द से जल्द यहाँ पर भर्ती कराई जाने की बात की गई है। तमाम सूत्रों पर, तमाम सूत्रों के हवाले से कली से आपने खबरें देखना शुरू कर दी होगी, जिसमें बताया गया कि अब यह भर्ती मार्च में होनी तय है। मतलब इस भर्ती को लेकर के सारी प्रक्रिया अर्थात एग्ज़ाम अब मार्च में ही होगा। इस समय आप फरवरी की स्टार्टिंग में जा रहे हैं, अर्थात एक आज इस समय आज तीस जनवरी है, एक दिन बचा है जनवरी का और उसके बाद एक फरवरी का अट्ठाईस उनतीस दिन का समय, बाकी मार्च का महीना, मतलब डेढ़ से दो महीने के अंदर ही इस पेपर के होने की बात की गई है, जिसको लेकर के एक रहस्य जैसा बन गया, एक दिमाग में सस्पेंस सा क्रिएट हो गया और अचानक सब शौक रह गए कि सच में इतनी बड़ी भर्ती और इतनी बड़ी भर्ती के लिए इतनी लंबी चौड़ी तैयारी और उसको हम डेढ़ महीने में कैसे कंप्लीट कर लेंगे, यह बहुत ही बड़ा, यह बहुत ही बड़ा डाउट है। अब इसको लेकर के क्या बातें इस समय आ रही हैं, कितने प्रकार के प्रश्न दिमाग में आ रहे हैं, इस पर मैं आपसे कुछ चर्चा करना चाहता हूं। सबसे पहले बात मैं नोटिस की करता हूं। नोटिस में देखिए किस बात के लिए यहाँ पर बात की गई है। बात की गई है कि आप देखेंगे ध्यान से, नोटिस जो है कल ही उनतीस तारीख को जारी हुआ था और इसमें कहा गया था कि उपर्युक्त विषयक अवगत कराता है कि बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्यवाही एवं सेवा शर्त नियमावली 2023 जो दिनांक 10/4/2023 को अधिसूचित हुई थी के परिप्रेक्ष्य में बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा विज्ञापन संख्या 26 2023 प्रथम चरण जो पहला हुआ था, 27 2023 द्वितीय चरण टीआरई थ्री टू के तहत अनुशंसित अभ्यर्थियों की नियुक्ति की कार्रवाई की गई थी। पुनः तृतीय चरण टीआरई थ्री के तहत नियुक्ति कार्रवाई की जानी है। आपको अवगत है कि टीआरई वन और टीआरई टू के तहत नियुक्ति शिक्षकों की स्थानीय निकाय की शिक्षकों की संख्या लगभग 20 से पच्चीस हजार के आसपास है। ये सबसे बड़ा बिंदु था जब आप देख रहे थे कल ही परसों में हम लोगों ने वीडियो किया था, उस वीडियो में बताया था कि पदों की संख्या को कंफर्म किया गया है। लगभग हर साल 40 से पचास हजार पदों पर सृजन किया जाएगा, इतने पदों की वैकेंसी हर साल आयोग निकालेगा और इतनी नियुक्ति कराएगा। तो बात यह हो रही थी क्या पदों में सच में बदलाव होगा, वृद्धि होगी? तो यह वृद्धि इसी पे डिपेंडेंट मानी जा रही थी कि जितने पद रिक्त रहेंगे उसको जोड़ दीजिए। अगर चालीस पचास हजार है तो उसमें बीस से पच्चीस हजार जोड़ दीजिए तो पैंसठ से सत्तर हजार के आसपास पदों के ऊपर नियुक्ति कराई जानी थी। लेकिन इसको देखने के साथ साथ यहाँ पर कुछ बातें और, चलो ये ठीक था कि बीस से पच्चीस हजार उसमें ऐड हो जाता, पैंसठ से सत्तर हजार पद आते और इन सभी पदों पर नियुक्ति की बात की जाती कब? अगस्त में जो पेपर होता तब। और अगस्त में जब पेपर होता तो निश्चित तौर पर जो इस बार पात्रता परीक्षा में बैठते, अर्थात जिस जो एस टी टी देते मार्च में, जो मार्च में होनी तय थी परीक्षा, वो लोग भी उसमें अपीयर्ड हो जाते, वो लोग भी उसको अप्लाई कर सकते। साथ साथ सीटेट का रिजल्ट प्राइमरी के लिए अगर जिसको मिलता वो भी जा करके उस परीक्षा में अप्लाई कर सकते थे। अब यहाँ पर जैसे हम नोटिस को पूरा पढ़ते हैं तो कुछ बातें यहाँ से दिमाग में आती हैं और उन बातों को लेकर के कल ही से आपने देखा होगा गहमा गहमी बन गई, हर तरफ न्यूज चलनी शुरू हो गई। यहाँ पर लिखा गया कि यह जो भर्ती, मतलब यह पद अब बीस से पच्चीस हजार है, ऐसी परिस्थिति में स्थानीय निकायों से रिक्त हुए पदों की गणना कर उसे प्रशासी पदवर्ग समिति से विद्यालय अध्यापक के पद पर सृजन कराना आवश्यक हो गया है। आपसे रिक्त सूचना अप्राप्त रहने के कारण अग्रेतर कार्रवाई बाधित है। उल्लेखनीय है कि इस संबंध में आपको पूर्व में ही वांछित रिक्ति की दो दिन के अंदर भेजने का निर्देश दिया गया था। मतलब दो दिन के अंदर ही आ, आपको निर्देश दिया गया था कि आप रिक्त पदों का ब्यौरा दे दीजिए। फिर आगे पढ़िए, अतः पुनः आपको निर्देशित किया जाता है कि आपने जिले के अंतर्गत नियुक्त स्थानीय निकाय के शिक्षक जो कि T R E one, T R E two के तहत विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्त हो गए हैं, से संबंधित रिक्ति की सूचना इस पत्र के साथ प्रपत्र एक दो तीन चार जो भी पॉइंट है दो दिन के अंदर अधोहस्ताक्षरी के ईमेल आईडी पर भेजना सुनिश्चित करेंगे। इसे अति, अति आवश्यक समझे, मतलब यह बड़ी ही गंभीर बात है और इसे बहुत ही सीरियस मानिए। तो यहाँ पर कंफर्म हो चुका है, तय है कि इस परीक्षा को लेकर के इनकी सक्रियता बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और यह परीक्षा जैसा कि आप देख रहे हैं कि अलग-अलग सूत्रों से अलग-अलग चीज़ों से पता चल रहा है कि यह परीक्षा मार्च में होनी अब तय है। अब मार्च में अगर सच में यह परीक्षा होती है तो क्या आप तैयारी कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, अच्छे से पढ़ सकते हैं कि नहीं पढ़ सकते हैं। तो जो एक कंफ्यूजन बनता है, क्या यह उन्हीं के लिए है जिन्होंने परीक्षा को पहले से प्रिपेयर करना शुरू कर दिया था, जो पहले से बचे हुए थे? तो क्वेश्चन ये भी बनता है कि उनको तो वैसे भी मतलब कराया जा सकता था, इसके लिए फिर से कैसे क्या परीक्षा की बात की जाती है। मतलब ये एक बहुत बड़ा डाउट मन में क्रिएट होता है। लेकिन आपको पता है कि जो भी वैकेंसीज होती है, जो नियुक्तियां होती हैं, सरकारें उसको अपने चुनावी मुद्दे के अंतर्गत रखती हैं। अब चुनाव, अब सरकार बदल चुकी है तो निश्चित तौर पर वह भी अपना क्रेडिट लेना चाहती है, वह नहीं दिखाना चाहती कि हमारे आने से नियुक्तियों की सक्रियता डाउन हुई है, पदों पदों की संख्या कम हुई है, परीक्षाएं कम हो रही हैं। तो सरकार अपनी पूरी अपनी पूरी योग्यता या अपने पूरे एक्शन को पूरी तरह से दिखाना चाहती है और नहीं दिखाना चाहती कि पिछली सरकार अच्छी थी और यह सरकार खराब है। तो कुल मिला के डाउट अभी एसटीईटी को लेकर के है कि एसटीईटी देने वाले क्या इस परीक्षा में अप्लाई कर सकते हैं, तो यह सब कुछ तभी कंफर्म होगा जब इसका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। नोटिफिकेशन से ही कंफर्म हो पाएगा कि सच में ही मार्च में परीक्षा होगी कि नहीं होगी। एसटीईटी क्या अपीयर्ड वाले इस परीक्षा को दे सकते हैं कि नहीं दे सकते, सीटेट वाले इस परीक्षा को जो अभी आप हो पाएंगे पीआरटी के अंतर्गत अगर पद में आप जाना चाहते हैं तो क्या आप दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं, ये सब कुछ नोटिफिकेशन के बाद ही कंफर्म हो पाना तय है। दो तीन दिन के अंदर जहां तक उम्मीद है कि नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा और एक डेढ़ महीने के अंदर अगर ऐसी परीक्षा सच में होती है तो आपको परीक्षा भी फेस करने को मिलेगा। तो निश्चित तौर पर अभी तो आप ये मान के चलो कि हम मार्च में ही परीक्षा देंगे, आगे क्या संभावनाएं बनती हैं, किस तरह से वो लोग एक्शन लेते हैं, ये सब कुछ डिपेंड करेगा आगे की गतिविधियों पर जो ऑफिशियली आपको पता चलेंगी। कुल मिला के एक बहुत बड़ा, जैसे आप ये मान के चलो कि ये एक बड़ा संशय का विषय है और बड़े बड़े डाउट की बात है। अभ्यर्थियों में इसको लेकर के खासी आक्रोश भी देखने को मिल रहा है कि हम एक डेढ़ महीने के अंदर कैसे ही सब कुछ कर पाएंगे। एक डाउट और भी है कि पद, जैसे मैंने आपको कंफर्म किया कि पद पैंसठ से सत्तर हज़ार के आसपास जा सकते हैं। योग्यता से लेकर के बाकी सारी चीज़ों को लेकर के ऑलरेडी आपने वीडियोस देख रखे हैं, सब कुछ आपको पता ही है। तीसरी एक चीज़ यहाँ पर जो समझ में आ रही है वो अन्य स्टेट को लेकर के है, क्या अन्य स्टेट को पूरी तरह से मौका मिलता है या उनका एक वेटेज तय होता है, इस सब कुछ के लिए आपको नोटिफिकेशन का इंतजार करना होगा। कुल मिला के जो चीज़ यह प्रक्रिया में आ रही है एक कहीं ना कहीं डाउट का एक कारण बन रही है, मतलब कई चीज़ों को लेकर के संशय मन में आ रहा है। सब कुछ नोटिफिकेशन के बाद स्पष्ट हो जाएगा। वेट करिए दो तीन दिन का, और अगर आपके मन में कोई सुझाव है या आपको लगता है किस तरह की क्या बातें हो रही हैं और कैसे जायज़ है, उचित है कि नहीं है, तो आप कमेंट में हमें इसकी राय ज़रूर दीजिएगा। बाकी अपडेट्स आएंगे जैसे ही मैं सारी सूचनाएं लेकर के आपके सामने हाजिर रहूँगा। आज के लिए मेरी तरफ से इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.